Hello friends, how are you? I hope all of you will be too good. आज की video में मैं discuss करूंगा आपसे इस डिज़ाइन के बारे में। ये जो डिज़ाइन है ये हमने 35 फीट बाई 40 फीट में डिज़ाइन किया हुआ है। मीन्स कि 35 फीट फ्रंट में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। ये जो हमारा डिज़ाइन है ये हमने बहुत ही अच्छा और इकोनॉमिकली हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। ये सामने हमारा एक हमें सिटिंग मिलेगा, मीन्स की कवर्ड बरामदा मिलेगा। दोनों साइड से हम इसमें अप करके जाएंगे, लेफ्ट साइड से और राइट साइड से हमारी सीढ़ी बनी हुई है। यहाँ से हम अप करके अपने बरामदे में पहुंच जाएंगे। सामने हमारी ग्लास सॉरी एमएस की रेलिंग लगी हुई है। ये हमारे डिजाइनर पिलर रहेंगे जिस पे हमारा ये डिजाइन बना हुआ है। ये हमारा पेंट फिनिश रहने वाला, पेंट फिनिश पे हमने ये टेक्सचर पेंट का एक फ्लावर का डिजाइन रहेगा। ये हमारा विंडो के चारों तरफ जो हमारा डिजाइन है ये भी हमने पेंट फिनिश में डिजाइन किया हुआ है। सामने जो हमारा मेन डोर रहेगा ये भी हमारा पेंट फिनिश में रहेगा और हमारा लकड़ी का ये मीन्स की वुड का दरवाजा रहने वाला, ये भी हमारा विंडो के चारों तरफ हमारा पेंट फिनिश रहने वाला है। और जो आपको वाइट साइड दिख रहा है ये भी हमारा पूरा पेंट फिनिश रहने वाला है। ये जो हमारी पैरापेट वॉल है, पैरापेट में भी हमारा पेंट फिनिश है और जो हमारी रेलिंग है ये एमएस की रेलिंग रहेगी। उसके अलावा सारा जो हमारा फिनिश है वो पेंट फिनिश रहेगा। ये हमारी ममटी टेरेस है, ये आपको ब्राउन कलर दिख रहा है, ये भी हमारा पेंट फिनिश रहने वाला है और व्हाइट कलर भी हमारा पेंट फिनिश रहने वाला है। अब चलते हैं हम इसके नक्शे की तरफ। ये हमारा इसमें House Plan रहेगा, फ्रंट में इसके रोड रहेगा, बाकी तीनों अदर साइड अदर प्रॉपर्टी रहेगी। और हमारा जो लेफ्ट साइड होगा उसमें हमारी खुद की ही प्रॉपर्टी है, मीन्स कि हमने जगह छोड़ के इसको प्लान किया हुआ है। 35 फीट बाई 40 का हमारा ये प्लान प्लान रहेगा, जिसमें चौदह सौ स्क्वायर फीट का हमारा ये प्लान है। चलते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की तरफ। ये हमारा ग्राउंड फ्लोर रहेगा। ये दोनों लेफ्ट और राइट साइड से हम बरामदे में एंटर करेंगे। ये जो हमारा बरामदा आठ दस फीट नौ इंच बाई नौ फीट तीन इंच का हमारा बरामदा रहेगा, जिसे हम एज अ सिटिंग यूज करने वाले हैं। यहाँ से अंदर चलेंगे तो हमें ड्राइंग एरिया मिलेगा। जो हमारा ड्राइंग एरिया एंट्रेंस के साथ ही हमें मिलने वाला है। दस फीट नौ इंच बाई उन्नीस फीट नौ इंच का ये हमारा बड़ा ड्राइंग एरिया रहेगा, जिसे हम as a drawing area use करेंगे। अगर हम यहाँ से मैं लेफ्ट राइट साइड की तरफ देखूंगा तो मुझे एक बेडरूम मिलेगा। बारह फीट बाई ग्यारह फीट का ये बेडरूम होगा। ये सामने बेड रहेगा, ये अलमीरा रहेगा, सामने ये टीवी यूनिट रहने वाला है। इस बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए फ्रंट में विंडो दिया हुआ है, जो हमारे इस बेडरूम का वेंटिलेशन करता रहेगा। आगे बढ़ेंगे तो इसके बराबर में हमें Staircase मिलेगा। यहाँ से जो अप लिखा हुआ है तीर के निशान की तरफ ऐसे हम फर्स्ट फ्लोर पे पहुंचने वाले हैं। नौ फीट नौ इंच बाई छः फीट नौ इंच का हमारा Staircase होगा, जिसे हम अच्छे से कंफर्टेबल यूज कर पाएंगे। यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो लेफ्ट साइड में फ्रंट में एक बेडरूम मिलेगा। यहाँ से इसकी एंट्री होगी। बारह फीट बाई ग्यारह फीट का ये बेडरूम होगा। ये हमारा बेड रहेगा, ये अलमीरा रहने वाला, सामने टीवी यूनिट रहेगा। बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए फ्रंट में हमने ये विंडो दिया हुआ है, जिससे कि इस बेडरूम का वेंटिलेशन होता रहेगा। यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो हमें कॉमन टॉयलेट मिलेगा। यहाँ से इसकी एंट्री होगी। सात फीट बाई पाँच फीट का ये टॉयलेट होगा। इसमें हमने wash basin, bathing area, toilet seat तीनों को ही डिजाइन किया हुआ है। टॉयलेट के वेंटिलेशन के लिए साइड में ये विंडो दिया हुआ है, जिससे कि इस टॉयलेट का वेंटिलेशन होता रहेगा। यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो हमें लॉबी मिलेगी, जिसे हम एज अ डाइनिंग यूज करने वाले हैं। बारह फीट पाँच इंच बाई ग्यारह फीट की हमारी ये लॉबी होगी, जिसमें सेंटर में भी हमारा डाइनिंग टेबल रहेगा, सामने हमारा टीवी यूनिट रहने वाला है। लॉबी के वेंटिलेशन के लिए साइड में हमने ये विंडो दिया हुआ है, जिससे कि इस लॉबी का वेंटिलेशन होता रहेगा। यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो हमें किचन मिलेगा। ग्यारह फीट बाई ग्यारह फीट बाई आठ फीट का हमारा किचन होगा। ये इसमें इस किचन के वेंटिलेशन के लिए हमने ये इसमें विंडो दिया हुआ जिससे कि इस किचन का वेंटिलेशन होता रहेगा। यहाँ से अगर यदि मैं लेफ्ट राइट साइड की तरफ चलूंगा तो मुझे एक बेडरूम मिलेगा। यहाँ से इसकी एंट्री होगी। चौदह फीट छः इंच बाई दस फीट नौ इंच का ये हमारा बेडरूम होगा। ये इसमें बेड रहने वाला, ये टीवी यूनिट, ये हमारा इसमें अलमीरा रहेगा। इस बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए हमने ये विंडो दिया हुआ सॉफ्ट में, जिससे कि इस बेडरूम का वेंटिलेशन होता रहेगा। यहाँ से अगर यदि हम और राइट साइड की तरफ चलेंगे तो हमें एक और बेडरूम मिलेगा। यहाँ से इसकी एंट्री रहेगी। तेरह फीट सात इंच बाई ग्यारह फीट का ये बेडरूम होगा। ये बेड रहेगा, सामने टीवी यूनिट रहेगा, ये इसमें अलमीरा रहने वाला है। इस बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए हमने विंडो दिया हुआ है, जिससे कि इस बेडरूम का वेंटिलेशन होता रहेगा। एक इसमें हमने अटैच टॉयलेट दिया हुआ है, यहाँ से इसका एंट्री रहेगी। सात फीट आठ इंच बाई पाँच फीट का ये हमारा टॉयलेट रहेगा। इसमें ये हमारी वॉश बेसिन रहेगी, ये इसमें टॉयलेट शीट रहेगा, इसमें बेदिंग एरिया रहेगा। इस टॉयलेट के वेंटिलेशन के लिए हमने विंडो दिया हुआ है, जिससे कि इस टॉयलेट का वेंटिलेशन होता रहेगा। इस टॉयलेट और ये दोनों बेडरूम है, इसके वेंटिलेशन के लिए हमने एक वेंटिलेशन शाफ्ट डिजाइन किया हुआ है, जो हमारा तीन फीट बाई पाँच फीट का शाफ्ट रहेगा, जो इन तीनों का अच्छे से वेंटिलेशन कर पाएगा। तो ये जो हमारा प्लान है, इसमें हमने चार बेडरूम, ड्राइंग रूम, मीन्स की ड्राइंग एरिया हमारा ओपन रहेगा, किचन, लॉबी जिसे हम एज अ डाइनिंग यूज करने वाले हैं, मीन्स की चार बेडरूम, ड्राइंग एरिया, डाइनिंग, दो टॉयलेट के साथ हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। ये इसका एलिवेशन डिजाइन रहेगा। ये हमने क्लासिकली अच्छा डिजाइन किया हुआ है। फिलहाल की वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। अपना और अपनों का ख्याल रखिए।